दोस्तों मैं हरीज जोसी आपका स्वागत करता हूँ अपने रूप टॉफ आर्गनिक्स में दोस्तों मैं समय समय पर आपको वेजिटेवल, फ्लावर्स या दूसरे प्लांट्स की जानकारी देते रहते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो आप लाइक आवर से सेहर करा करें जिससे कि उनको भी इनफॉर्मेशन मिले कुछ और वह भी कुछ प्रेरित हों अपने बातावरन को अच्छा बनाने के लिए अपने घर में अच्छी और्गनिक सब्जिया लगाने के लिए तो ऐसे ही इसी प्लांट के लिए आज इनफॉर्मेशन लेके पास आपके पास आये हैं जो है बैगन दोस्तों हम लोग सब बैगन लगाते हैं लेकिन कई बार हमें रिजल्व नहीं मिलते हैं बस चोटी सी गलतिया हम कर बैठते हैं अगर आप अच्छी तरह से थोड़ा सा इसका देख बाल करेंगे सबसे ईजी ग्रोइंग है आप जरू ट् आर्विस्टिंग कर चुके हैं तो इसमें लगातार आपकी सब्जिया आती रहती हैं और दोस्तों अगर इसके अलावा अगर आप चाहें तो आप गोल बैगन भी लगा सकते हैं यह हमारे भरते वाले बैगन है आप यह देख रहे हैं देखिए दोस्तों टूट भी गया य और उपर देखिए सामने यह देखिए और दूर आप देख पा रहे हैं तो वहां भी हमारे बैगन लगए हैं और इसमें भी लगातार कंटिनुएसली बैगन हमारे दोस्तों आ रहे हैं इस परकार कि जब हमारे को डिजल्स मिलते हैं दोस्तों तो हमारा मन करता है कि हम अप आपको सब्जिया खाने को मिल जाती हैं तो आज मैं complete information आपको देने जा रहा हूं बैगन की इस यह सई समय है अक्टूबर का महिना है आप बैगन के बीज लाइए अच्छे बीज लाइए और आप उन बीजू में से थोड़े से बीज निकालते हुए किसी पॉट के अंदर मि जाएं तो आप थोड़ा से बड़े कंटेनर के अंदर यानिकी 12 इंच से जादा 14 इंच या जो आपके पास परकार की टैंक्या हैं या कुछ ग्रो बैक हैं तो उसके अंदर इसको लगाएंगे तो आपको इसके रिजर्ट बहुत अच्छे मिलेंगे जो भी बैगन आपको पसंद है इसमें ग्रीन कलर का भी बैगन आता है अभी हमारे पास वह एविलेबल नहीं है क्योंकि खराब हो चुका है हमारा दुबारा लगाएंगे सेजन में हम उसको आप किसी भी परकार का बैगन जो आपको अच्छा लगता है आप लगाईए तो जब उसकी परकार से तो आपको इस परकार से लगाना है उसको अब उसकी मिट्टी की सॉयल की अगर हम बात करें तो दोस्तो बैगन तो आप स्टार्टिंग में इसकी सॉयल अच्छी मिना लेंगे तो आपको बहुत अच्छी रिजल मिलेंगे तो गोबर की खाद या वर्मी कंपोस उसको तीन या चार भाग में और मिट्टी साथ में और आपको कुछ ज्यादा इसमें मिलाने के आशकता नहीं है दोस्तों बोर्मील आपकी इच्छा है अगर आप मिला लेंगे तो अच्छा है अधर्वाइस वही नहीं एक गोवर्र की खाद या वर्मी कंपोस की पूरती पूरी कर देत है और तब आप देखें इसमें फ्लावरिंग जब स्टार्ट हो रही है तो दोस्तों उस वक्त आपको इसको लिक्विट फैटिलाइजर देना है और वो देना है आपको सर्सुं की खली का सर्सुं की खली की वीडियो आपको हमारे चैनल पर उपलब्त हो जाएगी तो उस उस साल तक आपको लगाता फ्रूटिंग देने वाला प्लांट है तो दोस्तों इस परकार से आप इसकी मिट्टी बनाईए और दोस्तों जब यह थोड़ा थोड़ा बड़ा होने लगे तो इसके अंदर क्या होता है कि आप देखेंगे आपका प्लांट तो उपर से आपको बचाना है इसमें वाइड मिली बग्ज भी आपके लग सकते हैं तो दोस्तों आपके प्लांट को बचाने के लिए उसमें समय समय पर आपको कुछ पैस्टिसाइड का परियोग करना है और उसके लिए आप और गनिक रूप से इस्तेमाल करेंगे तो वह बहुत अच्छा है क्योंकि हमें बाहर की तरह जहर अपने प्लांट में नहीं डालना है कैमिकल बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें आप जो हम यह बता रहे हैं इन चीजों का आप इस्तेमाल करेंगे तो आप यकीन मानिए आपके प्लांट हमेशा हेल्थी रहने वाला है आप ट्राइ करके लेना है उसको अपने पांस से निलेना है थोड़ा सा लेना है है और उसको अपने रात बिगा लेना है इसको चान ले उसके प्रशाद इसमें थम्हें सहाब इसको नहीं जलेगा लेकिन आप इसका आदा इस्तिमाल करिए और इसमें थोड़ा सा नीम ऑईल जरूर मिला दीजिए और जब नीम और इसका इस्तिमाल आप करेंगे क्योंकि इसकी स्मेल बहुत रहती है तो कीट उसको पसंद नहीं करते हैं वह आएंगे नहीं और जो होंगे भी नीम ऑईल के साथ इसके साथ जब आप मिक्स करके इसको मिलाएंगे तो वह सारे आपके मर जाते हैं और अगर आपके पास ज्यादा हो गया है तो आप उसमें एक काम और करिए जो गोल है इसके अंदर थोड़ा सा लहसन और मिट्ची को उसको आपको मिक्सी में उसको पीच आप आएंगे और हां दोस्तों को स्प्रे करना है आपको सामके वक्त इसमें मौनिंग में कभी भी ना करें तो आप रात को आप स्प्रे करेंगे तो उससे इसके प्लांट जो है उसको पूरा अब्जर्ब कर लेता है और ध्यान रखें कि आपको उपर के बजाए ज्यादा तर नीचे से इसमें ज्यादा होता है तो आपको अच्छी तरह से आगे पीछे पूरे प्लांट को आपने करना है तो यह इस चीज को अगर बैस्ट रहेगा अगर आप हर 10 से 15 15 दिन के अंदर अगर आप इसको रिपीट करते रहते हैं तो आप देखेंगे कि आपका प्लां करने जा रहे हैं आई यह देखते हैं हमें तो आनंद आए गई आपको भी देखते हुए बहुत आनन आने वाला है तो दोस्तों देखिए अभी इसमें थोड़ा सा समय है इसको हम छोड़ देंगे अभी इसमें भी समय है और बहुत बड़ा साइज क्यूंकि हमारे गार्ड बहुत अच्छा होता है बहुत अच्छा मैसूस करते हैं तो अपने चछत पर सब्जी लगाने का और उसको उनके हार्वेस्टिंग करने का एक अनंदी अलग होता है तो दोस्तों हमने चार बैगन अभी ले लिए हैं अभी में को लगता है कि दो तिन दिन और दो चाल लुक उनको छोड़ देते हैं तो फिर चार बैगन और हमारे त्यार हो जाएंगे तो दोस्तों इस परकार से देखिए हमने च्छत से बैगन अपने हार्वेस्ट कर लिए हैं यह तो आप भी थोड़ा सा ट्राइ करिए मैं आपसे यही बैगन नहीं कह रहा हूं जो भी बैगन लगा के दीखिए बहुत इजी ग्रोइंग है और जो खाद हमने बताई है उसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको भी आसे ही रिजल मिलेंगे आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में वीडियो को लाइक जरूर करें और